आज हम इस वीडियो पर बात करेंगे Hisense U6G QLED TV के बारे में, जो कि कल ही इंडियन मार्केट पर लॉन्च हुई है। अट्रैक्टिव पिक्चर क्वालिटी के साथ आ रहा है एंड प्राइस भी काफ़ी अट्रैक्टिव है, जो कि काफ़ी कस्टमर को अट्रैक्ट कर रहा है। Hisense इंडियन मार्केट पर न्यू ब्रांड है, जो लास्ट ईयर अगस्त पर इंडियन मार्केट पर आई थी एंड Hisense टीवीज की पिक्चर क्वालिटी काफ़ी अट्रैक्टिव भी होते हैं। Hisense U6G thin bezel design के साथ आते हैं एंड टीवीज की लुक्स एंड डिज़ाइन काफ़ी अच्छा है। मेटालिक स्टैंड दिखने को मिल जाती है। Hisense की ये स्मार्ट टीवी QLED TV है and A plus grade VA panel दिखने को मिल जाती है। 8 bit plus A four C panel यहाँ पर यूज़ किया गया है एंड Hisense की इस टीवी पर आपको फुल एरे लोकल डिमिंग का सपोर्ट भी दिखने को मिल जाती है। मीन्स इस टीवी पर आपको ब्लैक कलर्स काफ़ी डीप दिखने को मिल जाती है। इसकी पीक एच डी ब्राइटनेस आती है 700 nits and 60 hertz refresh rate के साथ आ रहा है। Hisense U6G TV के पिक्चर क्वालिटी एनहांस करने के लिए आपको Dolby Vision HDR, MEMC, ultra vivid high contrast panel, HDR ten plus, HDR ten, HLG, UHD upscaler, dynamic backlight control, natural colour enhancer, smooth motion, game mode देखने को मिल जाती है, जो Hisense U6G TV की पिक्चर क्वालिटी को और भी अट्रैक्टिव बना देता है एंड इस बजट सेगमेंट पर सबसे अच्छा पिक्चर क्वालिटी डिलीवर करते हैं। Hisense U6G TV quad core Cortex A53 CPU and Mali 470 का GPU के साथ आ रहा है एंड यहाँ पर two GB RAM and sixteen GB storage मिल रहा है। Hisense U6G TV 24 watt two box speaker के साथ आ रहा है। कनेक्टिविटी पर आपको HDMI 2.0, Bluetooth 5.0 and dual band WiFi का सपोर्ट भी दिखने को मिल जाती है। Hisense U6G का अभी प्राइस आ रहा है 59,990 एंड इस प्राइस सेगमेंट पर Hisense की ये स्मार्ट टीवी की कंपैरिजन बनती है Xiaomi Mi Q1 QLED TV के साथ, क्योंकि दोनों का प्राइस एकदम सेम है। और अगर कंपेयर करें दोनों टीवीज को लेकर, पिक्चर क्वालिटी पर Hisense U6G पर आपको 700 nits peak HDR brightness मिलती है एंड पिक्चर क्वालिटी एनहेंस करने के लिए आपको Dolby Vision HDR, MEMC, ultra vivid high contrast panel, HDR ten plus, HDR ten, HLG, UHD, AI upscaler मिल रहा है, जो Mi Q1 QLED TV पर आपको नहीं मिल रहा है। और एक टीवी के लिए सबसे इम्पोर्टेंट होती है इसके picture quality and picture quality के मामले में Hisense की ये smart TV Mi Q1 QLED से आगे निकल जाती है।
प्रोसेसर की अगर बात करें, Hisense U6G TV पर आपको क्वाड कोर प्रोसेसर मिल रहा है एंड माली 470 का जीपीयू मिल रहा है। वहीं पे मी Q1 पर आपको MG का 64 bit quad core CPU and Mali G52 का जीपीयू मिल रहा है, जो कि Hisense U6G से अच्छा है। मी QLED TV पर आपको 32 GB स्टोरेज मिल रहा है, वहीं पे Hisense पर आपको 16 GB स्टोरेज मिल रहा है। साउंड क्वालिटी के मामले में दोनों टीवीज का साउंड क्वालिटी एवरेज है। मी QLED TV पर आपको 30 वाट स्पीकर दिखने को मिल जाती है एंड Hisense पर आपको 24 वाट का स्पीकर दिखने को मिलती है। कनेक्टिविटी पर दोनों टीवी पर ही आपको HDMI 2.0, Bluetooth 5.0 and dual band WiFi का कनेक्शन दिखने को मिल जाती है। सो, इस प्राइस सेगमेंट पर आप Hisense U6G के साथ जा सकते हो, जो कि फ्लिपकार्ट पर Big Billion Day Sale पर अवेलेबल हो जाएगा। तब तक के लिए आप मेरी चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। मैं आपसे मिलती हूँ न्यू वीडियोस को लेकर।